स्कॉटलैंड के ग्लासगो से एक चौंकाने वाला वीडियो सामने आया। वहां कोरोना नियमों को तोड़ने के आरोप में एक बार में कार्रवाई करने पहुंची पुलिस की लोगों से झड़प हो गई। ओमिक्रॉन वेरिएंट के की वजह से वहां पिछले हफ्ते से ही कड़ी पाबंदियां लागू हैं। ऐसे में जब पुलिस को उस बार में नियमों को तोड़े जाने की जानकारी मिली तो एक साथ कई पुलिस वालों ने वहां धावा बोल दिया। पुलिस की इस कार्रवाई की तस्वीरें भी सामने आईं, जिनमें पुलिस वाले कुछ लोगों को पकड़कर साथ ले जाते नजर आए। खबर है कि बार में मौजूद इन लोगों ने पुलिस की कार्रवाई का विरोध किया, जिसके बाद वो खुद पुलिस के निशाने पर आ गए। इस झड़प के बाद पुलिस ने दो लोगों को गिरफ्तार कर लिया, जबकि बार को भी अगले 24 घंटे के लिए बंद कर दिया गया। सौभाग्य की बात यह कि स्कॉटलैंड में तीन चौथाई लोगों को कोरोना की वैक्सीन का बूस्टर डोज लगाया जा चुका है। फिर भी वहां क्रिसमस के दूसरे दिन पंद्रह हजार से ज्यादा लोग कोरोना पॉजिटिव निकले, जिसकी वजह से बार और रेस्टोरेंट में नियम लागू कर दिया गया कि सिर्फ खाने पीने का सामान टेबल पर परोसा जाएगा, जिसकी जांच करने के लिए ग्लासगो के एक बार में पुलिस वाले घुसे तो लोगों ने हुड़दंग मचाना शुरू कर दिया।